Hello hello hello, welcome to Fun Doo Tester. आज हम डिस्कस करने वाले हैं HTTP methods के बारे में, जिसमें आता है get, post, delete and put. ये सब बेसिक एपीआई से है, बेसिक HTTP methods है और हर एक एप्लीकेशन इसके बेसिस पे ही बनती है। तो ये आपको क्यों सीखना चाहिए, चाहे आप api testing स्टार्ट कर रहे हो या फिर एपीआई ऑटोमेशन कर रहे हो पोस्टमैन या रेस्ट एश्योर्ड से द्वारा, बेसिक जब तक आपको गेट क्या है, post क्या है, पुट क्या है ये आपको पता नहीं है, तब तक वो ऑटोमेशन स्टार्ट करना या api testing स्टार्ट करना दिक्कत होगा। तो स्टार्ट करते हैं समझना HTTP methods के बारे में। उसके पहले ये वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा।
Camera rolling action.
तो सबसे पहले api testing समझने से पहले एक चीज समझनी बहुत जरूरी है, वो है कर्ड। रायता वाला कर्ड नहीं, बताता हूं क्या है। वो है सी यू आर डी। हर एक एप्लीकेशन बेसिक ये ऑपरेशन पे टिकी हुई है। इसका मीनिंग क्या है? सी माने create, U means update, R means read और डी मीन्स delete. चाहे कोई भी एप्लीकेशन की बात कर लो या फंक्शनलिटी बात करो, आप जाने अनजाने में हम ये ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं कोई भी एप्लीकेशन के साथ, तो वो कैसे हो सकता है, तो वो एग्जांपल के साथ देखते हैं। मान लो आप Instagram यूज कर रहे हो, तो Instagram में हम सबसे पहले क्या करेंगे कि एक फोटो अपलोड करेंगे। हम करेंगे फोटो अपलोड। उसके बाद दूसरा क्या है कि फोटो मैंने अपलोड कर दिया, तो वो मैं फोटो को साथ क्या करूंगा कि उसको एडिट करना है या कोई कैप्शन चेंज करना है, तो वो सब बातें आती है। तो वो क्या होता है, एडिट। मैं कर रहा हूं एडिट फोटोज, जो मैंने फोटो अपलोड किया था। जो थर्ड ऑप्शन हम, मेरा क्या है कि मैं बार बार देखूंगा कि मैंने मेरा प्रोफाइल पिक्चर अपडेट किया है या कहीं घूमने गया हूं उसका प-, पिक्चर अपडेट किया है, तो उसमें कितने लोगों ने लाइक किए, कितने लोगों ने कमेंट किए, तो बार बार मैं वो लाइक्स चेक करूंगा, लाइक चेकिंग। और अगर किसी ने मेरा फोटो लाइक नहीं किया तो मैं क्या करूंगा, डिलीट कर दूंगा। तो यहां पे आएगा डिलीट फोटो। तो बेसिकली हम यहाँ पे क्या क्या ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं, ये सब ऑपरेशन में हम क्या कर रहे हैं। सबसे पहले मैंने फोटो को अपलोड किया, विच मीन्स क्रिएट। यहाँ पे मैंने क्रिएट एपीआई को कॉल किया, उसके बाद आता है अपडेट। अगर मेरे को कोई कैप्शन अपडेट करना है तो मैं अपडेट कर रहा हूं। उसके बाद वो रीड, रीड ऑपरेशन मतलब कितने ने लाइक किया, कितने ने कमेंट किया, तो बार बार मैं रिफ्रेश करूंगा, तो वो हो गया मेरा रीड ऑपरेशन। और उसके बाद लास्ट में DELETE ऑपरेशन, अगर मेरे को DELETE करना है तो DELETE ऑपरेशन हो गया। तो यहाँ पे अननोइंगली कर्ड ऑपरेशन मैं परफॉर्म कर रहा हूँ, एप्लीकेशन को यूज करते टाइम मैं कर्ड ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा हूँ। तो इसके पीछे कौन कौन सी एपीआई होगी, तो यहाँ पे मान लो अपलोड फोटो है, तो अपलोड फोटो में वो जो एपीआई है उसका नाम होगा post एपीआई और वो एपीआई होगी create photos. So for example यहाँ पे मेरा एंड पॉइंट होगा क्रिएट फोटो, क्रिएट फोटो या फिर अपलोड फोटो, ऐसा कुछ एंड पॉइंट होगा। उसके बाद अपडेट एपीआई है तो ये PUT एपीआई होगी, ये मेरी हो गई post एपीआई। उसके बाद अपडेट वाली है PUT एपीआई। तो PUT एपीआई क्या है, तो वो होता है अपडेट करती है फोटो को, लाइक या जो भी है वो अपडेट करती है। तो यहाँ पे होती अपडेट फोटो, ये एपीआई का एंड पॉइंट है। उसके बाद आती है लाइक। तो लाइक के लिए मैं फोटो को रिफ्रेश करता हूँ, वो तो बार बार वो फोटो देखता हूँ। तो बेसिकली मैं क्या करता हूँ कि गेट करता हूँ, जो भी डेटा मैंने क्रिएट किया है, अपडेट किया है, उसको मैं गेट कर रहा हूँ। तो ये एपीआई बेसिकली मेरी हो गई गेट एपीआई और यहाँ पे होगा गेट फोटो। और लास्ट में मैं DELETE कर रहा हूँ तो ये मेरी DELETE एपीआई हो गई। तो यहाँ पे ये हो गया DELETE फोटो। तो ये बेसिक एप्लीकेशन, बेसिक लेवल पे हम कर्ड ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। अब यहाँ पे बात आती है कि एक फोटो से या मल्टीपल फोटो से। अगर एक फोटो है तो एपीआई का नाम ऐसे दिया होगा कि क्रिएट फोटो, अगर मल्टीपल है तो मल्टीपल एपीआई के लिए क्या नाम दिया होगा, क्रिएट फोटोस। यहाँ पे सिर्फ ईएस जुड़ जाएगा। तो डेवलपमेंट टीम ऐसा ही उसका वो एपीआई का नाम लिखे जाते हैं। कोई भी एपीआई का नाम ऐसा नहीं लिखा जाता कि अगर मेरे को फोटो अपलोड करना है तो उसका नाम मैंने लिख दिया चेकोस्लोवाकिया, ऐसा नहीं होता। जो भी हम कोड लिखते हैं वो रियल नेमिंग कन्वेंशन होता है, ताकि कोई भी टीम में से किसी को भी समझना है या नया नया डेवलपर आया उसको समझना है तो उसके हिसाब से वो समझ सकता है। तो ऐसा मीनिंगफुल सभी में नेम होता है। तो ये तो बात हो गई बेसिक ऑपरेशन की। तो अब बात आती है कि इसमें डिफरेंस क्या है, ये सारी एपीआई इसमें डिफरेंस क्या है। तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, मेरे पास कौन सी एपीआई है, तो कि गेट एपीआई है, उसके बाद post है एपीआई, उसके बाद है DELETE और PUT। ये बेसिक एपीआई हो गई और ये सब एपीआई के बेसिस पे कोई भी एप्लीकेशन काम करती है। कोई भी एप्लीकेशन में मेजोरिटी एरिया ये सब एपीआई ने कवर किया है। 90 टू 95 परसेंटेज एप्लीकेशन ये सब एपीआई पे ही चलती है। उसके अलावा अपडेट या पेज एपीआई है वो मोस्टली उतना यूज नहीं होती, ये सब एक्सटेंसिवली यूज होता है। तो सबसे पहले हम ये सबका डिफरेंस हमें समझना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि गेट, post, DELETE और PUT एपीआई है क्या। तो गेट से बेसिकली मैं क्या कर रहा हूं कि यहाँ पे मैं कुछ भी चीज गेट कर रहा हूं, जो भी डेटा सर्वर पे है वो मैं गेट कर रहा हूं। तो ये एपीआई का पर्पस क्या हो गया कि गेट डेटा या गेट इंफॉर्मेशन। उसके बाद ये post है, तो post से मैं क्या कर रहा हूं, क्रिएट कर रहा हूं, तो क्रिएट न्यू रिसोर्सेज। फिर DELETE है तो DELETE, DELETE से मैं क्या कर रहा हूं, तो कि कुछ भी डेटा को मैं DELETE कर रहा हूं, और PUT से मैं अपडेट कर रहा हूं। तो ये काम कैसे करता है, अगर मेरे को सबसे पहले कुछ भी चीजें क्रिएट की जाती है उसके बाद ही वो हम अपडेट करेंगे, DELETE करेंगे या गेट करेंगे। तो अगर मान लो ये मैं क्रिएट फोटो एपीआई को हिट कर रहा हूं, सबसे पहले मैंने क्रिएट किया, तो क्रिएट फोटो एपीआई हो क्या होगा कि उसका एक बेस यूआरआई होगा H T T P S colon W W W dot Instagram dot com, ये मेरा एक बेस यूआरआई हो गया। ये मैं बेस यूआरआई पे हिट करूंगा और उसके बाद यहाँ पे उसका एंड पॉइंट होगा which is a create photo, create photo. तो उसके साथ क्या जाएगा, तो कि यूजर के क्रेडेंशियल है वो जाएगा, यूजर आईडी है, यूजर नेम है वो जाएगा, क्योंकि वो पर्टिकुलर यूजर के अकाउंट के डेटाबेस में जाना चाहिए। तो वो एक हो गया यूजर आईडी, यूआईडी, ये हम कोई न्यूमेरिक वैल्यू या कुछ होगा ये हम सेंड कर रहे हैं। उसके बाद क्या होगा कि इमेज, तो यहाँ पे मैं इमेज जाएगा, इमेज कोई एक फॉर्मेट में यहाँ पे इमेज हो गया, ऑब्जेक्ट के फॉर्मेट में या कोई फॉर्मेट में इमेज हो गया, और अदर रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन है यूजर इन्फो या फिर कैप्शन है तो कैप्शन यहाँ पे कैप्शन के साथ जाएगा, और डेटाबेस में कैप्शन का एक कॉलम होगा उसमें कैप्शन अपडेट होगा, और टेक्स्ट, अगर मैंने कोई टेक्स्ट डाला है तो वो टेक्स्ट यहाँ पे टेक्स्ट में जाएगा और वो अपडेट होगा। और जब भी ये डेटा मैं क्लाइंट से भेज रहा हूँ, क्लाइंट क्या हो गया तो मेरा वेब एप्लीकेशन हो गया जो मैं ब्राउजर में ओपन करता हूँ, या फिर मेरा मोबाइल एप्लीकेशन हो गया जो मैं एंड्रॉयड या आईओएस में यूज़ करता हूँ। तो बेसिकली ये हम डेटा सर्वर में सेंड कर रहे हैं और सर्वर में कहीं एक टेबल होगा, वहां पे ये सब टेबल में ये सब डेटा स्टोर हो जाएगा और अपने हिसाब से एक आईडी जनरेट करेगा। ये एक एपीआई मैंने हिट की तो उसका एक आईडी जनरेट होगा सबसे पहले फर्स्ट फोटोज। तो जब भी मैं फर्स्ट फोटो, ये हो गया बेसिक post एपीआई। अब क्या कर रहा है कि गेट करना है, गेट करना है तो उसका एक यूनिक आईडी क्या है, ये तो बाय डिफॉल्ट सर्वर ने जनरेट किया वो हमें पता नहीं है, लेकिन वो गेट कर रहा है। तो गेट किसके हिसाब से होगा कि हर एक post के पीछे एक यूनिक आईडी होगी, तो वो आईडी से हम वो फोटो को गेट करेंगे। तो यहाँ पे वो गेट एपीआई कैसे काम करेगी कि गेट फोटो स्लैश वन, ये पाथ पैरामीटर हो गया, या फिर पैराम्स में भेजेंगे कि गेट फोटो स्लैश वन, तो ये फोटो यहाँ पे मेरे को मिल जाएगा।
उसके बाद DELETE में क्या होगा, तो यहाँ पे DELETE फोटो स्लैश वन, तो ये फोटो मेरा DELETE हो जाएगा। और PUT में क्या करना है कि मेरे को कुछ अपडेट करना है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे कैप्शन में लिखा था एक्सप्लोरिंग गोवा, अब मेरे को उसका कैप्शन चेंज करना है कि गुड मोमेंट्स एट गोवा। तो यहाँ पे मैं सिर्फ ये सब चीजें सेम रहेगी और यहाँ पे वो स्ट्रिंग जो वैल्यू है यहाँ पे गुड मोमेंट्स एट गोवा वो मैं अपडेट कर दूंगा, तो ये अपडेट हो गया। तो ये बेसिक चीज। तो एक फंक्शनैलिटी हमने समझी कि उसका मेन मेन चीज, मेन पर्पस क्या है, हर एक एपीआई का मेन पर्पस क्या है। अब दूसरा क्या है कि वो एपीआई कौन से ऑपरेशन कर रही है, रीड कर रही है या राइट कर रही है, उसके हिसाब से हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑपरेशन हो गया रीड और राइट, रीड और राइट ऑपरेशन। तो गेट एपीआई में गेट से हम क्या कर रहे हैं कि हम जो भी डेटा सर्वर पे है वो हम फेच कर रहे हैं, हम नया कुछ क्रिएट नहीं कर रहे। तो उसका मतलब क्या है कि गेट एपीआई रीड करती है, वो कुछ चेंज नहीं करती। तो ये हो गया रीड। और जो बाकी की एपीआई post एपीआई से हम क्या कर रहे हैं, तो post एपीआई से हम कुछ नया क्रिएट कर रहे हैं, तो ये राइट एपीआई हो गया। DELETE से भी हम जो सर्वर में डेटा है, जो मैंने फोटो अपलोड किया वो मैं DELETE कर रहा हूं, तो ये भी हो गया राइट। और PUT एपीआई, PUT में भी हम कुछ अपडेट कर रहे हैं, तो ये हो गया राइट एपीआई। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट सा डिफरेंशिएट है आइडेम्पोटेंस के हिसाब से। जो भी HTTP methods है उसके बेसिकली दो टाइप्स है, एक होता है आइडेम्पोटेंट और दूसरा होता है नॉन आइडेम्पोटेंट। तो उसका मीनिंग क्या हो गया कि मैं कोई भी एपीआई मल्टीपल टाइम्स हिट करूंगा तो क्या होगा, तो उसके हिसाब से दो डिफरेंशिएट पड़ता है, आइडेम्पोटेंट और नॉन आइडेम्पोटेंट। तो यहाँ पे मान लो गेट एपीआई है, गेट एपीआई को मैं बार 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 देख रहा हूँ, मैं बार बार मेरी Instagram की प्रोफाइल में जाके देख रहा हूँ, पाँच मिनट पहले कितने लोगों ने लाइक किया, दो मिनट पहले कितने लोगों ने लाइक किया, अभी किसी ने लाइक किया, लाइक मेरे काउंट बढ़े, किसी ने कमेंट किया, तो बार बार मैं एक ही चीज कर रहा हूँ, तो सर्वर पे कुछ चेंजेस नहीं हुआ, बट मैं वो ऑपरेशन बार बार कर रहा हूँ और मैं डेटा देख रहा हूँ। तो आइडेम्पोटेंट का मतलब क्या हुआ कि कुछ भी कर रहे हैं, मल्टीपल टाइम्स एक ही एक्टिविटी हम रिपीट कर रहे हैं और सर्वर पे कुछ भी चेंजेस नहीं हो रहा है या सर्वर पे कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है, तो हम उसको बोलते हैं आइडेम्पोटेंट। उसका मतलब है रिपीटेबल है या नहीं। तो गेट एपीआई रिपीटेबल है, वो रिपीटेबल है, हम बार बार हम गेट एपीआई को हिट करेंगे उसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। अब बात आती है post एपीआई की। post एपीआई आइडेम्पोटेंट है या नॉन आइडेम्पोटेंट है। मान लो यहाँ पे मैं फोटो अपलोड कर रहा हूँ, ये एक ही रिक्वेस्ट मैंने एक बार भेजा, डेटाबेस में एंट्री हो गई और नया फोटो मेरा अपलोड हो गया और प्रोफाइल पे मेरे को दिखेगा। अब ये सेम चीज मैं दूसरी बार करूंगा तो क्या होगा, तो बेसिकली एप्लीकेशन क्या करेगी कि यहाँ पे दूसरा नया रो बनाएगी विद द सेम फोटो, तो मेरी प्रोफाइल में एक तरीके से दो फोटो दिखेगा, वो मैं नहीं चाहता हूं। तो बेसिकली डेवलपर लोग क्या करते हैं, उसमें वैलिडेशन होता है कि अगर मैं एक ही डेटा बार बार सेंड करता हूं तो वो ओवरराइड हो जाता है, या अगर वैलिडेशन नहीं है तो वो एक ही डेटा बार बार डुप्लीकेट कॉपी बनाता जाएगा, तो वो मेरे को नहीं चाहिए। तो उसका मतलब क्या है कि post एपीआई मैं बार बार हिट नहीं कर सकता। तो ये हो गया मेरा non idempotent, non idempotent post API का टाइप हो गया नॉन आइडेम्पोटेंट। DELETE क्या है कि अगर मेरे को ये आईडी, मैंने ये फोटो क्रिएट किया, वन नंबर का फोटो मेरा क्रिएट हो गया, उसके बाद मैं DELETE करना चाहता हूँ तो DELETE करूंगा तो ये एक, जब मैं पहली बार गेट एपीआई हिट करूंगा तो वो फोटो DELETE हो जाएगा। उसके बाद मैं दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार ये गेट एपीआई हिट करूंगा तो कोई चेंजेस नहीं होगा, क्योंकि ये रिसोर्स डेटाबेस में अवेलेबल ही नहीं है। तो उसका मीनिंग मेरे को एरर आ जाएगा, वैलिड एरर, और सर्वर में कोई चेंजेस नहीं होगा। उसका मतलब कि मैं DELETE एपीआई बार बार कॉल कर सकता हूं और डेटा में कोई भी चेंजेस नहीं होगा। तो DELETE एपीआई मेरा क्या हो गया, तो क्या रिपीटेबल ऑपरेशन हो गया, या फिर आइडमपोटेंट हम बोल सकते हैं। और PUT एपीआई है, PUT एपीआई क्या है कि PUT एपीआई अगर मैं बार बार एक ही चीज अपडेट करूंगा, यहाँ पे मैंने एक बार कैप्शन चेंज कर दिया, एक बार टेक्स्ट चेंज कर दिया, तो वो क्या होगा कि ये जो रिसोर्सेज है, जो पहले ही वाली डेटाबेस में एंट्री है, वो एंट्री को बार बार अपडेट करते जाएंगे, वो डुप्लीकेट एंट्री नहीं बनाएगा। या फिर अगर मैं सेम डेटा डालूंगा कि यहाँ पे पहली बार मैंने लिखा था एंजॉइंग गोवा कैप्शन में, और दूसरी बार में भी मैं सेम चीज लिख रहा हूँ, यूआईडी सेम हो रहा है, इमेज सेम है, कैप्शन सेम है, टेक्स्ट सेम है, और हिट किया तो मेरे को सक्सेस रिस्पॉन्स आया, वो डेटा को ओवरराइट कर दिया, लेकिन डेटा तो मेरा सेम है, कुछ चेंजेस हुआ ही नहीं। तो उसका मतलब ये बोल सकते हैं कि हम PUT रिक्वेस्ट को मल्टीपल टाइम हिट कर सकते हैं। तो उसका मीनिंग क्या है कि ये भी रिपीटेबल ऑपरेशन हो गया। उसके बाद कुछ और पैरामीटर्स है कि ये रीड ओनली ऑपरेशन है, तो रीड ओनली ऑपरेशन मतलब ये हम डेटा केस कर सकते हैं। केस मतलब कि कहीं ये जो भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा, बार बार अगर सर्वर पर रिक्वेस्ट जाएगी तो हर एक बंदे लाखों लोग फोटोस अपलोड करते हैं और बार बार चेक करते रहेंगे लाइक्स कितने हैं, नहीं है, कितने हैं, नहीं है, तो सर्वर पर ज़्यादा हिट होगा। तो बेसिकली क्या होता है कि वो अगर किसी ने लाइक्स नहीं किया, मेरा अगर लाइक्स का काउंट 22 है, तो वो क्या करेगा कि वो सर्वर पे नहीं जाएगा, सर्वर पे नहीं जाएगा, वो एक केस मेमोरी बनाएगा और केस मेमोरी से लाइक्स का काउंट गेट कर लेगा। अगर मैं एक बार रिफ्रेश करता हूँ, मतलब सडन विद इन अ मिनट और विद इन अ फ्यू सेकंड्स, तो वो डेटा केस से मिल जाएगा। अगर सर्वर पे डेटा अपडेट हुआ है, ये लाइक्स के काउंट 23 हुए हैं, तो ही वो रिक्वेस्ट केच पे जाएगा, सर्वर पे जाएगा और केस मेमोरी में नहीं जाएगा। तो ऐसे हम गेट और PUT, POST और DELETE मेथड को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। और अगर api testing आप स्टार्ट कर रहे हो तो आपको get, post, delete, put के अलावा बहुत सारे पैरामीटर्स है, जैसे जेसन क्या है, एक्सएमएल क्या है, हेडर्स क्या है, बॉडी क्या है, ये सब चीज़ें हमें समझना होता है। तो यहाँ पे एक और स्ट्रक्चरल डिफरेंस हम बोल सकते हैं कि गेट मेथड है तो गेट मेथड में हम क्या भेजेंगे कि एक यूआरएल होगी और एक एंड पॉइंट होगा। उसके अलावा गेट मेथड के साथ पैरामीटर्स जाएगा, तो ऐसे पैरामीटर में हम उसके साथ हम क्या हमें फेच करना है वो चीज हम भेजते हैं। तो गेट मेथड में हम क्या भेजेंगे, एक गेट मेथड के स्ट्रक्चर में क्या होगा कि एक यू पूरा यूआरएल का यूआरएल हो गया, फिर पैराम्स आएगा और हेडर्स आएगा। हेडर्स में क्या होगा कि यूजर के पासवर्ड या जो भी टोकन है वो हर एक यूजर का अलग-अलग होगा, तो उसके हिसाब से वो हेडर्स आएगा। उसके बाद post एपीआई में क्या आएगा, तो post एपीआई में पेरम्स नहीं आएगा, उसमें हम बॉडी आएगा। ये बॉडी में सारा डेटा हम सेंड कर रहे हैं, तो post एपीआई में बेसिकली बॉडी होगा और हेडर्स होगा। ये दो चीज post एपीआई में होगी। DELETE एपीआई में क्या होगा, delete also again like a get API, we are deleting on particular ID, means वो मेरा पैरामीटर हो गया। तो यहाँ पे भी सेम चीज आएगी, जो चीज गेट में आती है वो चीज DELETE में आएगी। और PUT में मैं बॉडी भेज रहा हूँ क्योंकि ये उस पे ऊपर मैं अपडेट कर रहा हूँ, तो जो चीज post रिक्वेस्ट में है वो सेम चीज DELETE रिक्वेस्ट में आएगी। आशा करता हूं कि आपको ये सब चीजें समझ में आ गई है और इसके नोट्स डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिए गए हैं, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो और डिटेल में थियरी पढ़ सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, और उसके पहले लाइक करना और fun doo testers को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।